तो यार गाइस यार अब काफ़ी लोग जो है ना आप में से काफ़ी सारे Graphics card बाय करते हैं और यार अगर आप पीसी कम्युनिटी में थोड़ा एक्टिव रहते हैं ना तो यार आपको पता होगा कि Graphics card की हालत क्या चल रही है मार्केट में, ठीक है। और यार जो नए नए बंदे आते हैं फिर, ठीक है, Graphics card के मार्केट में, वो भाई पुरानी जनरेशन के कार्ड्स ले लेते हैं या फिर non value for money graphics card ले लेते हैं। तो यार गाइस आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ बेसिकली कि यार कौन से आपको ऐसे बकवास से Graphics card है जिनके ऊपर आपको जो है अपना पैसा वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो यार गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ कि यार मेरा नाम है चेतन दायमा और आप सब देख रहे हैं tech knight India YouTube channel, जहाँ पर हम बात करते हैं PC related contents in gaming की। अगर आपका इंटरेस्ट हो PC related contents in gaming में तो यार मेरे चैनल को देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So guys after short intro we will be right back. So guys basically ना यार अब ऐसे काफ़ी सारे लंबे चौड़े Graphics card के लिस्ट है यार, जिसमें से यार जो Graphics card से आपको बाय नहीं करने चाहिए, ठीक है। तो यार सबसे पहले मैं nvidia की तरफ चलता हूँ, ठीक है। तो अब देखो यार नई जनरेशन के कार्ड्स आ चुके हैं, मतलब बेसिकली आठ से नौ महीने हो गए थ्री थाउजेंड सीरीज आए हुए हैं। और भाई तुम्हारे सिक्सटीन सीरीज़ की तरफ चलूँ तो भाई तुम्हें जो है सिक्सटीन सीरीज़ के कुछ ऐसे कार्ड्स हैं जो तुम्हें खरीदने नहीं है मार्केट में, जो कि ओवर प्राइस्ड है। सबसे पहले तुम्हारा सिक्सटीन सिक्सटी और फिर तुम्हारा आता है सिक्सटीन सिक्सटी टी आई, ठीक है। अब भाई तुम्हारा क्या सीन है सिक्सटीन सिक्सटी टी आई का, देखो सिक्सटीन सिक्सटी सुपर अगर तुम्हें प्राइस में मिलता है ना तो वो भी नहीं लेना है, क्योंकि देखो मैं रीज़न बताता हूँ। Sixteen sixty, sixteen sixty super, sixteen sixty T I तीनों ही Graphics card तुम्हें अभी मार्केट में कम से कम thirty five to forty thousand से प्लस को देखने को मिलेंगे, या फोर्टी फाइव थाउजेंड तक भी तुम्हें जो तीनों कार्ड्स है वो देखने को मिल जाएंगे। अब मैं क्यों कंसिडर नहीं कर रहा इन कार्ड्स को, क्योंकि देखो ये जो है आपके एक जनरेशन ओल्ड हो चुके हैं, ठीक है। फिर बेसिकली उसके बाद द सेकंड रीजन इज कि यार जो है आपके इनकी प्राइसिंग बहुत ज़्यादा ही हाई हो चुकी है मार्केट में अभी, भाई बहुत गंदी वाली प्राइसिंग चल रही है इन कार्ड्स की, मतलब पैंतीस से चालीस पैंतालीस हज़ार में जो है आपको R T X thirty fifty मिल जाएगा, नहीं तो आपको जो है amd का R X sixty six hundred X T मिल जाएगा, जो कि काइंड ऑफ वे बेटर है तुम्हारे सिक्सटीन सिक्सटी से, ठीक है। सिक्सटी सिक्स हंड्रेड एक्स टी की बात कर रहा हूँ, या फिर तुम कंसिडर कर सकते हो R T X thirty fifty newer generation के कार्ड जिनमें आपको जो है नई नई फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड हो जाएगी, आर टी कोर्स वगैरह मिल जाएंगे। तो भाई जो है आप सिक्सटीन सीरीज़ को बिल्कुल आप हटा दीजिए, आप सिक्सटीन फिफ्टी ज़रूर ले सकते हैं। सिक्सटीन फिफ्टी सुपर तो आ नहीं रहा है मार्केट में, ठीक है। सिक्सटीन फिफ्टी ले सकते हो, वही तुम्हारा टेन फिफ्टी टी है और सिक्सटीन फिफ्टी एक ही रेट का मिल रहा है बाईस तेईस हज़ार का, तो यार तुम जो है वो वाला checkout कर सकते हो। अब अगेन थोड़ा मैं अपर सेगमेंट की तरफ चलूँ तो भाई यहाँ पे आता है तुम्हारा R T X twenty sixty, twenty seventy. अब ट्वेंटी सिक्सटी, ट्वेंटी सेवेंटी जैसे कार्ड्स लेने का क्यों उसमें सेंस नहीं बनता है, क्योंकि भाई ट्वेंटी सिक्सटी की जो प्राइस है वो forty five to fifty five thousand के बीच में अभी लाई कर रही है।
And at this particular price point यार मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप जो है ये थर्टी ट्वेंटी सिक्सटी जैसे कार्ड लो। इसकी जगह आप ले सकते हो एक थर्टी सिक्सटी टी आई या फिर आपको एक thirty sixty twelve G B version जैसा आपको प्राइस में मिलता हो पचास पचपन हज़ार का। भाई ट्वेंटी सिक्सटी लेना बिल्कुल वर्थ इट नहीं है। देखो यार अगर आप नए बंदे हो ना मार्केट में, आप जाओगे बोलोगे कि भैया यार मुझे पचास पचपन हज़ार का Graphics card दे दो, तो भाई वो जो शॉपकीपर है ना वो आपका स्टॉक क्लियर, वो अपना स्टॉक क्लियर करने के लिए आपको जो है पुरानी सीरीज चिपकाएगा। भाई मेरी मेरी ही बात ले लो तुम, ठीक है, मेरे सिटी की यार आज के टाइम पे शॉपकीपर ने टेन तुम्हारा टेन सेवेंटी बेचा है भाई फोर्टी थाउजेंड में। अब सोच लो भाई उनको नया बंदा जा रहा है, उसे वो इतना पुराना माल आज के रेट में चिपका रहा है, तो भाई कैसे मतलब चलेगा, मतलब तुम ही सोच लो ना, इतने गंदे शॉपकीपर्स होते हैं। तो हम इसलिए बैठे भाई, हम आपको समझाने के लिए बैठे हैं कि भाई क्या सही है और क्या गलत, ठीक है। तो ट्वेंटी सीरीज़ भी आपको अवॉइड करनी है, ट्वेंटी सीरीज़ का कोई भी कार्ड ना लें, सिक्सटीन सीरीज़ का कोई भी कार्ड ना लें, टेन सीरीज़ में सिर्फ टेन फिफ्टी टी आई अगर आपको पंद्रह बीस हज़ार में नया मिल रहा है, क्योंकि उस रेंज में आपके पास ऑप्शन भी नहीं है। अब आप बोलोगे सिक्सटी फाइव हंड्रेड एक्स है तो यार उसका रिव्यू मैंने ऊपर बनाया हुआ है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो, फिर आप जो है कर लेना कि यार हमें ये लेना है या फिर ये लेना है, ठीक है। अब देन अपर सीरीज़ में चलूँ तो अब आपको देखो बेसिकली ना, अब मैं अपर सेगमेंट में जा रहा हूँ, तो अपर सेगमेंट में ना एक कार्ड आता है, एक जो बंदे होते हैं कि भाई हमें बेस्ट ऑफ द बेस्ट चाहिए, ठीक है। अब बेस्ट ऑफ द बेस्ट वाले बंदों के लिए तो भाई थर्टी नाइन्टी टी आई निकाला है, ठीक है। बट मैं बात करूँ जो कि यार भाई बजट में भी हो, हमें पावरफुल गेमिंग भी करा दे, तो ऐसा कार्ड जो है तुम्हारा थर्टी सेवेंटी है, ठीक है। अब thirty seventy is like kind of more than enough, आपको टेन एटी पी सिक्सटी फ्रेम्स हर गेम में प्रोवाइड करेगा, प्लस ट्रिपल ए टाइटल सब में, और काफ़ी अच्छा value for money भी आपको पड़ेगा, kind of seventy seventy five thousand का कार्ड पड़ेगा आपको। ना ही थर्टी नाइन्टी लेने की ज़रूरत है और ना ही बिल्कुल लोअर कार्ड लेने की ज़रूरत है। एक अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस के लिए थर्टी सिक्सटी या फिर thirty seventy is more than enough आज के टाइम में, ठीक है। तो आप उन कार्ड्स पे जो अपना पैसा डाल सकते हो। बाकी लोअर सेगमेंट में amd का वो जो तुम्हारा सिक्सटी फाइव हंड्रेड एक्स टी है वो तुम चेकआउट कर सकते हो, टेन फिफ्टी टी आई है, सिक्सटीन फिफ्टी है, और तुम अपर सेगमेंट में आओ तो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड एक्स टी तुम कंसिडर कर सकते हो। बाकी देखो सिक्सटी सेवन हंड्रेड एक्स टी भी अच्छा कार्ड है नो डाउट, बट तुम्हारा उसका कुछ प्राइस का इशू है, वो एटी फाइव नाइन्टी थाउजेंड में मिल रहा है, और sixty eight nine hundred X T की तो मैं बात ही नहीं करना चाहता। वेल सो यार गाइस, आपके क्या व्यूज है यार Graphics card के बारे में यार मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताओ, और मुझे ये भी बताओ कि यार आप जो नया Graphics card जो है वो कौन सा लेने वाले हो, और यार एग्री करते हो या नहीं करते हो मेरी बात के साथ कि यार भाई शॉपकीपर जो है वो तुम्हें बेवकूफ़ बनाते जा रहे हैं इन कार्ड्स के चक्कर में, और भाई तुमसे ओवर प्राइस मतलब चीज़ें बेच रहे हैं तुम्हें। वैसे गाइस होप आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, यार पसंद आए तो लाइक करें, नए हो तो आप लोग सब्सक्राइब करें। अगले ऐसे वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।